तब ही अचानक चीते बच्चे का पीछा करने लगते हैं लेकिन माँ हमला कर देती है और जैसे ही पहला चीता नियों को चेज करता है ये भी फौरण उसका पीछा करने लगती है दूसरी बार ऐसा लगता है जैसे अब इस बच्चे का खेख खत्म हो जाएगा लेकिन तेर सो किलोग्राम वजनी मा का गुस्सा पासा पलड़ देता है मा आज अपने बच्चे को मरने नहीं देने वाली और अब नियो जानता है कि उसे क्या करना है उसे भाग कर भेर से जोने में शामिल होना है